So hello everyone, this is Nikita from TAYARI JEET KI। और आज हम करेंगे बहुत ही इम्पोर्टेंट क्लास होने वाली है हमारी, तो एक भी क्वेश्चन आप मत छोड़िएगा। अगर आपने CTET में बाल विकास में अभी तक एक भी क्वेश्चन नहीं पढ़ा है, आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है, फिर भी अगर आप इन क्वेश्चंस को कर लेते हो तो आपके 99% जितने भी टॉपिक्स हैं सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। यहाँ पे हम एक एक चीज़ में, एक एक क्वेश्चन में कौन कौन से टॉपिक की बात हुई है सबको डिटेल में समझेंगे यहाँ पे। और आपकी ये जो मैराथन है ये लंबी चलेगी, तो आप लोग शांति बना के आराम से बैठे रहिए और चीज़ों को देखो, बार बार भागने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो आप एक काम कीजिए, अगर आप देखने बैठे हो तो इसको पूरा देखिएगा और एनालाइज कीजिएगा कि आपको कौन-कौन से टॉपिक अभी भी हैं जो नहीं आ रहे हैं, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता दीजिए। मैं उन्हीं टॉपिक्स के जो क्वेश्चंस होंगे उनको उठा के और आप लोगों की प्रैक्टिस फटाक फटाफट उसमें उससे करा दूंगी। ओके, तो ये हैं आज हम लोग करने वाले हैं 60 प्लस कुछ क्वेश्चंस और सभी टॉपिक्स को, तो आप सभी लोग जल्दी जल्दी जुड़ जाइएगा और इसमें से आप अपने हिसाब से आंसर देने का ट्राई कीजिएगा। मैं आपको टाइम भी दूंगी, तब तक मैं एक्सप्लेन करूंगी चीज़ों को। आप ट्राई कीजिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा आंसर्स दें और एक कॉपी और पेन लेके बैठे ताकि आपके जो भी टॉपिक हो या जो भी आपका गलत होता है उसको आप उसमें नोट डाउन कर सकें, ताकि बाद में चीज़ों को एनालिसिस करने में आपको प्रॉब्लम वहाँ पे नहीं होनी चाहिए। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारे आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका विकास है। अब मैं जितने भी मैंने कम से कम 6 से 7 आपके जो प्रीवियस ईयर आपके जो पी वाई क्यू थे उनको सॉल्व करवाया है सी डी पी का, उसमें मैंने देखा है यहीं से स्टार्टिंग होती है, या तो आपकी बालक के विकास से स्टार्टिंग होती है या फिर आपका जो हेरिडिटी और इन्वायरमेंट है, इन्हीं इन्हीं दो क्वेश्चन से आपकी स्टार्टिंग होती है। तो देखेंगे हम आज। आप क्या करो, अगर आपको नहीं आते हैं तो कॉपी पेन लेके बैठो और अपने टॉपिक्स को वहाँ पे क्लियर करते रहना है, क्योंकि इसके बाद आपको अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है कि आप यहाँ भी देखो वहाँ भी देखो, क्वेश्चंस वही होते हैं। इसलिए अगर आप देख रहे हो तो इसको पूरा देखो और इसके बाद जो टॉपिक्स आपके हैं उनको थोड़ा सा रिवाइज कर लो। 30 में से 30 आपके सी डी पी में कंफर्म आएंगे, ये आप लास्ट तक अगर आपने इस वीडियो को देख लिया। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारे आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट है आपका एक आयामी है, यानी कि विकास क्या है आपका, एक आयामी है। तो हमेशा याद रखना जो आपका बालक का जो विकास होता है वो कभी भी एक आयामी नहीं होता है, वो आपका क्या होता है, मल्टी डायमेंशनल होता है। आप खुद से सोचो कि आपका फिजिकल मतलब आपकी बॉडी भी बढ़ती है, आपका संज्ञानात्मक विकास भी होता है, आपका इमोशनल डेवलपमेंट भी होता है, आप में बहुत सारे तरीके के विकास होते हैं। तो विकास कभी भी एक आयामी नहीं होगा। ओके, एक दिशाई भी नहीं होगा। जब एक आयामी नहीं होगा तो एक दिशाई भी नहीं होगा, में बदलाव किया जा सकता है। ये आपका क्या है, आंसर बिल्कुल ही करेक्ट है। यानी कि विकास क्या है, विकास आपकी जैसी जैसी मतलब सिचुएशंस बदलती जाएंगी, जैसे जैसे आपकी हेरिडिटी और उसके जो अंतः, देखो विकास होता क्या है, विकास होता है आपकी आनुवांशिकता और आपके पर्यावरण के बीच की अंतःक्रिया। तो जहाँ देखो आनुवांशिकता तो चेंज नहीं हो सकती है, बट आपका जो एनवायरनमेंट है वो हमेशा बदलता रहता है। तो जैसे जैसे बदलेगा तो आपके विकास में भी क्या होंगे, परिवर्तन होंगे वहाँ पे। तो आपका थर्ड ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और आनुवांशिकता के द्वारा पूर्ण रूप से अनुमानित है, ये बिल्कुल ही गलत। सबसे पहले तो आपको किसी भी एक चीज़ का अगर कहीं पे जोर दिया जा रहा है, चाहे वो हेरिडिटी यानी कि आनुवांशिकता हो या फिर आपका पर्यावरण हो, जहाँ पर सिर्फ एक ही की महिमा का गुणगान किया जा रहा है, वो ऑप्शन आपका कभी नहीं होगा। मैं इसमें आपको टिप्स भी बताती चलूँगी कि किस तरीके से आपको वहाँ पे अपने क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ओके, देखेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, इनमें से कौन सा पूर्णतः आनुवांशिकी द्वारा पूर्व निर्धारित होता है, यानी कि जो आपकी हेरिडिटी होती है उसके द्वारा निर्धारित क्या होता है। अब आपको भी पता है कि एक माँ बाप से बच्चे को क्या मिलता है, या तो फिर उसकी मतलब कहते हैं कि सब फेस कट आपके पापा से मिलता है या मम्मा से मिलता है, तो उसको जो फेस कट होता है, जो उसकी आंखों का रंग होता है, जो उसकी शारीरिक जो बनावट होती है, ये सारी ही बाल होते हैं उसके, तो वो किससे मिल सकते हैं, आपकी हेरिडिटी। और मित्रों का चयन आप कहाँ करते हो, पर्यावरण में करते हो। शैक्षणिक सफलताएं आप वहाँ हासिल करते हो। शिक्षा में रुचि, ये सब बाहरी चीज़ें हैं। आपकी आंखों का रंग, यानी कि जो आपकी आंखों का रंग होता है, आपकी जो फिजिकली आपकी फेस में, बॉडी में जो भी चीज़ें होंगी वो आपकी किससे हो सकती हैं, आनुवांशिकी के द्वारा पूर्व निर्धारित होती हैं। ओके, आप लोग ट्राई कीजिएगा कि आप लोग क्वेश्चन को पढ़कर आंसर देने के लिए दें अपना, और इससे आप देखें कि आपके कितने आंसर सही होते हैं। लास्ट में मुझे जिसने जो भी पूरा सेशन अटेंड करेगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने ऑप्शन वहाँ पे सही हुए थे। ओके, देखेंगे अपना अपना थर्ड क्वेश्चन, सीखने की वह प्रक्रिया क्या कहलाती है जिसमें बच्चे स्कूल जैसी सामाजिक संस्थाओं में प्रवेश करके सीखते हैं। आपका हंड्रेड परसेंट ये टॉपिक आएगा। क्या है आपका समाजीकरण, यानी कि समाजीकरण आपका दो तरीके से होता है। एक होता है आपका प्राथमिक, जो कि आपका होता है किससे, प्राथमिक समाजीकरण होता है आपका फैमिली से। किससे होता है, फैमिली से। ओके, और सेकेंडरी जो आपका समाजीकरण है वो किससे होता है, आपका अदर जितने भी आपके साधन होते हैं, जैसे कि आपका स्कूल हो गया, आपका मीडिया हो गया, आपका परिवेश मतलब आपका पास पड़ोस हो गया, ये सारे ही आपके क्या होते हैं, ये आपके सेकेंडरी होते हैं सामाजिक संस्थाएं। ओके, तो इसमें क्या कहा है, सीखने की एक प्रक्रिया क्या कहलाती है जिसमें बच्चे स्कूल, अब स्कूल आपका किस में आएगा, तो ये आ जाएगा आपका द्वितीयक समाजीकरण में। तो इस तरीके से कितना घुमा के क्वेश्चन को पूछा है, और पूछा सिर्फ वही है कि प्राथमिक समाजीकरण और द्वितीयक समाजीकरण क्या होता है। तो अगर आपको बेसिक्स क्लियर है, अगर आपको फंडामेंटल्स उसके क्लियर हैं, तो आप बिल्कुल भी वहाँ पे चूकने वाले नहीं हो। चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, कोहलबर्ग के भौतिक विकास के सिद्धांत में दूसरे स्तर यानी कि जो आपका सेकेंड स्तर है पारंपरिक नैतिकता, एक आपका होता प्री ऑपरेशनल, ओके, और एक होता है आपका ऑपरेशनल, उसके बाद होता है पोस्ट ऑपरेशनल, है ना। तो इनके तीन क्या होते हैं यहाँ पे चरण होते हैं, यानी कि प्री कन्वेंशनल, कन्वेंशनल और पोस्ट कन्वेंशनल। इस तरीके से आपके तीन चरण होते हैं। तीनों में क्या होती हैं, तीनों में आपकी दो दो क्या होती हैं यहाँ पे स्टेजेस होती हैं। क्या होती हैं? स्टेजेस। तो जो आपकी फर्स्ट है, फर्स्ट है इनकी कौन सी? प्री कन्वेंशनल। कौन सी है? Pre conventional, okay. इसके दो चरण हैं, एक है आपका कौन सा? पनिशमेंट एंड ओबीडिएंट, यानी कि बच्चा जो आपकी, देखो इनका जो सिद्धांत था वो नैतिक विकास का। नैतिक विकास क्या होता है? बच्चे के अंदर ऐसे मूल्यों का विकास करना जिससे कि वो अपने देश का, अपने कानून व्यवस्था का, अपने समाज का, अपने सिद्धांतों का, इन सब का पालन करे, यानी कि नैतिकता दिखाए, ओके, अपने इसमें डिवाइड किया, ओके। तो इसमें होती है पनिशमेंट एंड ओबीडिएंट और एक होती है आपका इंस्ट्रूमेंटल रिलेटिविस्ट ओरिएंटेशन। तो ये दोनों ही आपसे बहुत पूछी जाती हैं, समझेंगे हम। तो जब आपसे इंस्ट्रूमेंटल वाला लिखा हो तो ये होता है आपका टिट फॉर टैट, यानी कि देखो एग्जाम्पल से आपसे पूछा कैसे जाएगा, यानी कि एक लड़की है रिया, उसने क्या किया, वो खाना नहीं लाई थी तो उसकी फ्रेंड ने उसे खाना खिला दिया, ओके। दूसरे दिन उसकी फ्रेंड उससे कहती है कि मैंने तुझे कल खाना खिलाया था तो आज तू मुझे अपना खाना खिला, ठीक है। तो इस तरीके से जब वो यानी कि एक्सचेंज बात करी जाए चीज़ों को लेके तो वहाँ पे आपका इंस्ट्रूमेंटल लिस्ट ओरिएंटेशन हो जाएगा और ये आपका हो जाएगा पनिशमेंट एंड ओबीडिएंट। जब बच्चा छोटा होता है तो वो क्या करता है, यानी कि मुझे डांट नहीं पड़े, मुझे मम्मा पापा से सुनना नहीं पड़े, इसलिए वो क्या करता है, माँ बाप की आज्ञा का पालन करता है, ओके। इन्होंने पूछा है पारंपरिक नैतिकता, तो इसमें कौन सा होता है आपका, इसमें होता है आपका एक तो अच्छा लड़का और अच्छी लड़की, ये आपका थर्ड है, उन्होंने हमसे तीसरी ही अवस्था पूछी है, तो आपका ऑप्शन यहाँ पे सेकंड सही हो जाएगा, ओके। उसके बाद स्तर दो का जो आपकी स्टेज फोर होती है वो होती है आपका कानून और आदेश पालन, यानी कि लॉ और एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन। इसमें क्या होता है, इसमें बच्चे यानी कि लॉ और ऑर्डर बना रहे, इसलिए वो वहाँ पे क्या करते हैं, नैतिकता दिखाते हैं, ओके। जीन पियाजे के सिद्धांत में वर्तमान स्कीमा द्वारा परिवेश को समझ पाने की असमर्थता के कारण एक नए स्कीमा की रचना क्या कहलाती है? यानी कि जीन पियाजे ने जो अपना सिद्धांत दिया था उन्होंने क्या किया था, उन्होंने इस पे कुछ टर्म्स दिए थे हमें, ओके। जैसे कि वर्तमान स्कीमा द्वारा, यानी कि बच्चे के अंदर स्कीमा अब क्या होता है, स्कीमा होता है जो आपकी नॉलेज होती है किसी भी चीज़ को लेकर, यानी कि मान लो आपने सीडीपी एक सब्जेक्ट होता है तो इसका भी एक, इसका भी एक स्कीमा होगा आपके कहाँ पे, माइंड में। यानी कि कोई व्यक्ति है, मान लो कि मैं पढ़ाती हूँ तो आप जानते हो कि हाँ निकिता मैम है, हमें सीडीपी पढ़ाती हैं, CTET की प्रिपरेशन कराती हैं, तो मेरी भी एक जो इमेज होगी, जो एक स्कीमा होगा वो कहाँ पे होगा, आपके माइंड में। तो स्कीमा क्या होती है, छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन के टर्म्स होते हैं जो कि आपके दिमाग में व्यवस्थित होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, स्कीमा। इससे भी आपका एक क्वेश्चन पूछ लेता है। उसके बाद है आपका यानी कि स्कीमा को द्वारा परिवेश को समझ पाने की असमर्थता, यानी कि आप नहीं समझ पा रहे हो कि नए स्कीमा की रचना, यानी कि क्या हो रही है, रचना हो रही है। तो रचना मतलब जैसे मान लो कि आप कोई छोटा बच्चा है, कौन है, कोई छोटा बच्चा है, उसको पता है कि क्या होता है, घोड़ा होता है, चार पैर होते हैं उसके, ओके, और उसके बाद वो दिखता कैसा है तो उसे पता था। बट वो थोड़ी आगे चलता है तो वो एक गधे को देखता है तो उसे लगा कि ये भी क्या है, घोड़ा है। तो वो कहता है ये देखो दूस ये देखो घोड़ा घोड़ा जा रहा है, है ना। तो फिर उसको क्या होता है, फिर वो मतलब उसे समझ नहीं आता है कि ये घोड़ा है या खच्चर है या गधा है। तो फिर वो क्या करता है, उनकी असमर्थता, समझ पाने की असमर्थता के कारण फिर वो जब कोई उसे बताएगा कि नहीं ये घोड़ा नहीं है, ये खच्चर है या गधा है, तो उसके अंदर एक नई स्कीमा की क्या होगी, रचना होगी, और वो आपकी क्या कहलाती है, वो आपकी कहलाती है समायोजन। यानी कि जब आप अपनी प्रीवियस नॉलेज में कुछ नया ऐड करते हो, उसका थोड़ा सा मॉडिफाई करते हो, तो वहाँ पे आपका क्या होता है, समायोजन होता है। और आत्मसातकरण क्या होता है, मान लो उसको पता था कि घोड़ा होता है और उसको उसने मतलब बाद में देखा तो उसने कहा ये घोड़ा है, ओके, और उसने इसको क्या कर लिया, आत्मसात कर लिया, ठीक है। देखेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट है आपका पियाजे के अनुसार कौन सा संप्रत्यय कार्य रूप सूचना को संगठित और प्रतिपादित करता है। यानी कि पियाजे ने क्या बताया है, कौन सा ऐसा संप्रत्यय है जो क्या करता, कार्य रूप सूचना को संगठित करता है। जब आपको क्वेश्चन समझ नहीं आए तो आप क्या करो, इंग्लिश में उसको एक बार जरूर देखना। According to Jean पियाजे is a concept framework that organise and interprets information. अभी हमने बात की थी, यानी कि आपके दिमाग में जो इंफॉर्मेशन होती है वो ऑर्गेनाइज होती है, तो वो किस में होती है, हमारी स्कीमा में होती है। इस तरीके से ये जीन पियाजे से घुमा घुमा के कम से कम पाँच से छः क्वेश्चन, मुझे तो लगता है कि जब तक पूरा पेपर फिनिश होता है ये दस क्वेश्चन आपसे पियाजे से ही पूछ लेते हैं। ओके, तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा, स्कीमा, सेकेंड ऑप्शन। ओके, चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, रश्मि अपनी कक्षा में विद्यार्थियों के सीखने की क्षमता को ध्यान में रखकर विभिन्न प्रकार के कार्यकलापों का उपयोग करती है और सहपाठियों द्वारा अधिगम को बढ़ावा देने के लिए समूह भी बनाती है। निम्नलिखित में से कौन सा इसका समर्थन करता है? यानी कि जहाँ पर भी आपका सहपाठियों के द्वारा सीखना आ जाए, जहाँ पर भी आपकी ग्रुप लर्निंग आ जाए, ग्रुप डिस्कशन आ जाए, सीधा सीधा आप किसके पास जा सकते हो, आप लेव वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत के साथ जा सकते हो। ओके, कोहलबर्ग के नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है, ये व्यवहारवादी है। और सिगमंड फ्रायड ने आपका क्या दिया है, मनोलैंगिक विकास का सिद्धांत। तो यहाँ पे आपका जब भी संस्कृति की बात आए, समाज की बात आए, ग्रुप की लर्निंग की बात आए, ग्रुप डिस्कसिंग की बात आए, आप किसके साथ जाओगे, लेव वाइगोत्स्की के साथ आपको वहाँ पे जाना है। ओके, चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इनमें से कौन सा अध्यापक द्वारा पाड़ का उदाहरण नहीं है? पाड़ क्या होती है? अब पाड़ होती है, मान लो कि आप यहाँ पे हो और अभी जो आप CTET पेपर दे रहे थे उसमें आपका 130 प्लस मार्क्स आ रहा था, सॉरी 110 प्लस आपका मार्क्स यहाँ पे आ रहे हैं। ओके, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद आप या कोई चैनल देखते हो या फिर मुझसे ही चीज़ों को समझ रहे हो आप अभी यहाँ पे, या फिर आपका कोई फ्रेंड है तो वो आपको कुछ कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर देता है जहाँ पे आप अटक रहे थे या जहाँ प्रॉब्लम थी उनको क्लियर कर देता है, तो आप लास्ट में 130 प्लस लाते हो। तो ये जो यहाँ से 110 से 130 प्लस का जो ये आपका क्षेत्र है, इसको कहते हैं हम Z P D, zone of proximal development. Okay, लेकिन जो ये पाड़ यानी कि जो ये मदद यहाँ से यहाँ तक पहुँचने के लिए आपको की गई है, इसको हम कहते हैं क्या, पाड़ या ढांचा। ये लाइब लाइब लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत का टर्म्स है। ओके, तो यहाँ पे अनुकरण के लिए कौशलों का आपसे देखना निगेटिव पूछा गया है। क्या पूछा गया है, निगेटिव पूछा गया है, तो आपको क्या करना है, निगेटिव ही यहाँ पे देखना है। अनुकरण के लिए कौशलों का प्रदर्शन करना, ओके। रटना नहीं है भाई, मैंने आपको हमेशा बताया कि रटना आपका क्या है, निगेटिव वर्ड है, और जहाँ पे निगेटिव पूछा है और निगेटिव वर्ड मिल जाए तो निगेटिव निगेटिव की जोड़ी कितनी अच्छी बन रही है यहाँ पे। ऑप्शन टू आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, सहपाठियों संग बताते हैं इशारे और संकेत, यानी कि कोई बच्चा कहीं पे अटक रहा है आप उसको इशारे दे रहे हो, संकेत दे रहे हो, अनुकरण के लिए कौशलों का प्रदर्शन कर रहे हो, तो ये सारी ही चीज़ों पे आपकी क्या आएगी, पाड़ या ढांचा आपका आंसर हो जाएगा। ओके, लेकिन यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, रटना, क्योंकि हमसे पूछा क्या है इन्होंने, यहाँ पे हमसे पूछा है इन्होंने निगेटिव। ओके, चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्या है आपका, आप लोग अपने कमेंट्स करते रहिए और आपके कितने सही जा रहे हैं, किस ऑप्शन का क्या आंसर है, आप लोग कमेंट्स में मुझे बताते रहिए। ओके, तो निम्न में से कौन सी शिक्षा शास्त्रीय पद्धति एक संरचनावादी कक्षा के लिए उपयुक्त नहीं है? आप लोग अपना ऑप्शन कमेंट सेक्शन में देते रहिए, मैं देख रही हूँ सभी के ऑप्शंस को। ओके, और यहाँ पे क्या है आपका, बहुआयामी परिप्रेक्ष्यों का प्रोत्साहन। यहाँ पे देखो अभी इस तरीके से ही पूछते हैं ताकि बच्चा कंफ्यूज हो जाए। इन्होंने क्या पूछा है, निगेटिव पूछा है। कौन सी शिक्षा शास्त्रीय पद्धति एक संरचनावादी यानी कि एक कंस्ट्रक्टिविस्ट जो क्लासरूम होता है आपका उसके लिए उपयुक्त नहीं है। तो हम क्या कि जो संरचनावादी क्लासरूम होता है आपका, वहाँ पे एक ऐसी कौन सी यहाँ पे जो ऑप्शन है आपका जो कि वहाँ पे उपयुक्त नहीं है, यानी कि वहाँ पे यूज नहीं होना चाहिए। तो देखेंगे बहुआयामी परिप्रेक्ष्यों का प्रोत्साहन, यानी कि आप बहुत तरीकों से बच्चों को सिखाने के लिए प्रोत्साहित करोगे तो ये आपका क्या है, पॉजिटिव आंसर है। सामूहिक सहयोगिता, ये हमेशा अच्छा होता है कि बच्चे ग्रुप में सीखें, बच्चे एक दूसरे का सहयोग करके सीखें, आपका बेस्ट ऑप्शन होता है। बेधन व दोहराव, कभी भी आपको जहाँ पर भी दोहराना है, रटना हो, बेधन हो, तो ये सारे आपके क्या होते हैं, निगेटिव वर्ड्स होते हैं, तो निगेटिव को निगेटिव से ऐड कर देना है आपको। ओके, प्रयोग करके सीखना, ये भी आपकी क्या होती है, बेस्ट लर्निंग होती है। चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट देखेंगे हम, निम्न में से किसने सामान्य बुद्धि के विचार को नकारा है और बुद्धि को अनेक विशिष्ट संसाधन संक्रियाओं के पदों के रूप में परिभाषित किया है। हंड्रेड परसेंट आपका जो बहुबुद्धि का सिद्धांत है किसका, हार्वर्ड गार्डनर का, हंड्रेड टू परसेंट आपसे क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाएगा। आप जब पेपर दे के आना तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताना आके कि मैम आपने बिल्कुल सच कहा था, और हार्वर्ड गार्डनर से आपका हंड्रेड टू परसेंट क्वेश्चन आपसे वहाँ पे पूछा जाएगा। ओके, तो इन्होंने क्या कहा है यहाँ पे, इन्होंने क्या किया था, देखो पहले लोगों ने क्या की थी, जो स्पीयरमैन और बिने वगैरह थे, इन्होंने किसी ने कहा एक प्रकार की बुद्धि होती है, किसी ने कहा दो प्रकार की बुद्धि होती है। तो इन्होंने क्या कहा था कि बुद्धि ना एक प्रकार की होती है ना दो प्रकार की होती है, यानी कि बुद्धि आपकी होती है बहुत प्रकार की। कितने प्रकार की, बहुत सारे टाइप की बुद्धि आपकी होती है। तो ये सीधा सीधा रट लो, हार्वर्ड गार्डनर ने दिया था, जहाँ पर भी बहुत सारी बुद्धि की बात की जाए वो आपका ऑप्शन हार्वर्ड गार्डनर के साथ चला जाएगा। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक संरचनावादी कक्षा में निम्न में से किस पर महत्व दिया जाना चाहिए। अभी इन्होंने पूछा था नहीं दिया जाना चाहिए, अब इन्होंने हमसे पूछा है कि दिया जाना चाहिए, यानी कि क्या पूछा है, पॉजिटिव आंसर यहाँ पे हमसे पूछा गया है। तो क्या होगा, संकल्पनात्मक मूल्यांकन, एक आयामी तो आपको कुछ करना ही नहीं है, मानकीकृत भी आपका एक निगेटिव वर्ड होता है, स्टैंडर्डाइज्ड यानी कि सभी के लिए सेम है ना, तो सेम आप सिर्फ क्या रख सकते हैं, स्कूल में यूनिफॉर्म सेम इसलिए रखी जाती है, यूनिफॉर्म अच्छी होती है सेम, क्योंकि वहाँ पे आप गरीब अमीर और कुछ भी भेदभाव बच्चों के बीच ना हो, सारे बच्चे वहाँ पे क्या रहने चाहिए, सेम रहने चाहिए। बट आप कभी भी एक ही तरीके से एक मेथड से सारे बच्चों को नहीं पढ़ा सकते, एक तरीके से कभी आप मूल्यांकन नहीं कर सकते बच्चों का, तो इन सारी ही चीज़ों का आप वहाँ पे ध्यान रखना। तो संरचनावादी है कक्षा तो संरचनावादी ही मूल्यांकन वहाँ पे होना चाहिए। ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा आपका, सेकंड ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। कभी-कभी बर्ड से बर्ड को रिलेट करना सीखो तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जहाँ की आप बर्ड से बर्ड को रिलेट करके वहाँ पे चीज़ों को समझ सकते हो। ओके, क्वेश्चन को पढ़िएगा और आंसर्स को देने का प्रयास कीजिएगा। वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार निजी संवाद, यानी कि जो आपके वाइगोत्स्की हैं उन्होंने निजी संवाद को क्या कहा है, बच्चों के लिए अच्छा बताया है या बुरा बताया है, बताइएगा आप लोग अपना कमेंट सेक्शन में कौन सा ऑप्शन इसका सही होगा। ओके, देखते हैं हम फिर अपने ऑप्शंस को। बच्चों के आत्मकेंद्रीयता का द्योतक है, यानी कि बच्चे मतलब क्या होते हैं, ईगोसेंट्रिक होते हैं, इसका द्योतक है। जी नहीं, बच्चों के आत्मकेंद्रिता का द्योतक यानी कि ईगोसेंट्रिक होते हैं बच्चे, ये किसने कहा? ये जीन पियाजे जी का कथन है। जब उनके हिसाब से आपसे पूछा जाएगा तो आप क्या बोलोगे वहाँ पे? जीन पियाजे ने कहा है निजी और निजी संवाद से बच्चों के क्रियाकलापों अवरोधक नहीं है भाई, उनको अवरोध नहीं करता। जटिल कार्य करते समय बच्चे को उसके व्यवहार संचालन में सहायता देता है। ये किसका कथन है? ये वाइगोत्स्की का कथन है। इन्होंने उसको क्या कहा है? सेल्फ टॉक कहा है और उन्होंने कहा है कि बच्चे खुद से निजी संवाद कहते हैं। इसका देखो आपसे दूसरे तरीके से क्वेश्चन आपसे कैसे पूछेगा, समझो चीज़ों को। आपसे कहेगा एक बच्चा है कोई छोटा सा, वो एक ब्लॉक्स बना रहा है या कोई पजल सॉल्व कर रहा है, ओके, तो वो खुद से कहता है कि आप ये छोटा टुकड़ा ये वाला यहाँ पे लगेगा, अरे नहीं नहीं ये यहाँ लगेगा, इस तरीके से वो सेल्फ टॉक कर रहा है। तो वो वाइगोत्स्की के अनुसार क्या कर रहा है? तो वो आपका कर रहा होता है निजी संवाद, प्राइवेट स्पीच। किसने कहा है उसको? वाइगोत्स्की ने यहाँ पर कहा है। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, लड़कियों को गुलाबी कपड़ों और गुड़ियों से जोड़ा जाता है और लड़कों को नीले कपड़ों और कारों से जोड़ा जाता है, ये किसको दर्शाता है? आपका हंड्रेड टू परसेंट जो है जेंडर स्टीरियोटाइप से, जेंडर रूढ़िवादिता से आपका हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आने ही आने वाला है, तो इसको ध्यान रखिएगा। ये होती क्या है? तो ये ये होती है कि जैसे समाज ने निर्धारित कर दिए हैं जो रूल्स की लड़कियां ये करेंगी या लड़का लड़के ये करेंगे, तो इस तरीके की जो सोच हमारी बन गई है कि किचन में सिर्फ लड़कियां ही हो सकती हैं, लड़के नहीं, या फिर फुटबॉल में, मैच में, क्रिकेट में सिर्फ लड़के हो सकते हैं, लड़कियां नहीं। तो इस तरीके की जो रूढ़िवादी, यानी रूढ़िवादिता क्या होती है, जो पुराने समय से मान्यताएँ चली आ रही हैं उनको हम कहते हैं रूढ़िवादिता। तो जेंडर रूढ़िवादिता आपका यहाँ पे एकदम सही आंसर हो जाएगा। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, शिक्षा असफल हो जाती है जब बच्चों से यह अपेक्षा की जाती है कि वे प्राप्त ज्ञान का ज्यों का त्यों पुनः उत्पादित करें। बिल्कुल ही सही बात कही है इन्होंने, यानी कि अगर आप सिर्फ पुनः उत्पादन मतलब कि जैसे रटा है उस बच्चे ने वैसे ही वो उगल दे चीज़ों को, तो ये क्या है, तो फिर शिक्षा का मतलब ये आपका सफल यहाँ पे नहीं होता है। ओके, तो इसमें आपको क्या करना है, सेकंड देखेंगे हम, जानकारी का पुनः उत्पादन बच्चों के सीखने का अर्थपूर्ण द्योतक है, यानी कि बच्चों ने रट के कुछ सुना दिया तो इसका मतलब है कि बच्चे बहुत अच्छा सीख रहे हैं वहाँ पे, एकदम ही अपोजिट बात है। और ये आपका क्या है, निगेटिव, यानी कि आपका आर गलत है, ए सही है। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए और आर दोनों सही हैं, नहीं भाई, ए और आर दोनों सही हैं, नहीं, ए और आर दोनों गलत नहीं, तो एक ही ऑप्शन बचता है, ए सही है और आर यहाँ पे आपका गलत है। तो ये वाले ऑप्शंस भी, मतलब ये जो क्वेश्चंस आते हैं ये भी आपके ज़्यादा टफ नहीं होते हैं। आप ट्राई कीजिएगा कि इनको बहुत ही अच्छे से और आराम से करने का, पढ़ना एक बार, और बहुत ही बेसिक सा कॉन्सेप्ट दिया होता है जिसको आपको क्या करना होता है वहाँ पे करना होता है। ओके, चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक संरचनावादी कक्षा में अध्यापक और छात्रों की क्या भूमिका होती है? तो सबसे पहले देखो समझ लो, तीन क्वेश्चन आपके अभी के अभी आ चुके हैं। संरचनावादी क्लासरूम होती है वो क्या होती है, वहाँ पे बच्चों को आप कैसे सिखाओगे, सक्रिय तरीके से सिखाओगे, ग्रुप डिस्कशन करोगे, आप लर्निंग बाय डूइंग से सिखाओगे बच्चे को, यानी कि जितनी भी पॉजिटिव चीज़ें होती हैं क्रियाशील होने चाहिए, है ना, इस तरीके से बच्चों को आप प्रेरित करोगे खोजबीन के लिए। तो इस तरीके के जितने भी आंसर होंगे वो आपके संरचनावादी कक्षा में अध्यापकों के साथ जुड़ेंगे। तो इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही है कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। ओके, फर्स्ट देखेंगे हम, कक्षा में शिक्षक व विद्यार्थी दोनों निष्क्रिय होते हैं। भाई ऐसी कौन सी कक्षा है जिसमें दोनों निष्क्रिय, तो फिर वो क्लासरूम ही कैसा। छात्र क्रियाशील परंतु अध्यापक क्या है, निष्क्रिय हैं, तो ये भी नहीं होना चाहिए क्योंकि छात्र सिर्फ दोनों को ही क्रियाशील होना चाहिए, गलत हो जाएगा। अध्यापक और छात्र दोनों ही क्रियाशील हैं, ऑप्शन थर्ड आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। अध्यापक क्रियाशील परंतु छात्र, भाई छात्र तो निष्क्रिय हो ही नहीं सकता, कोई भी निष्क्रिय नहीं होगा। तो क्लासरूम कैसी होनी चाहिए जहाँ पर छात्र और अध्यापक दोनों ही क्रियाशील हैं। ओके, तो इस तरीके से आपने देखा बहुत ही इजी क्वेश्चन आते हैं, बिल्कुल भी आपको आराम से क्वेश्चंस को करना है, है ना, बिल्कुल भी डरना नहीं है कि इतने बड़े क्वेश्चन हैं। और आप सिर्फ एक चीज़ प्रैक्टिस कीजिए मेरे साथ में, मैं क्वेश्चन को पढ़ती हूँ जिस तरीके से, वैसे आप पढ़ना स्टार्ट कीजिए, चीज़ों को समझिए वहाँ पे और क्वेश्चन को थोड़ा सा जल्दी पढ़ना सीखिए। ओके, आप ट्राई किया करो कि आप मुझसे पहले क्वेश्चन को पढ़ो वहाँ पे और क्वेश्चन का आंसर दो। एक कक्षा में अध्यापिका भिन्न जातियों के समूह वाले अधिगमकर्ताओं के लिए समावेशी वातावरण की रचना कैसे कर सकती है? यानी कि भिन्न जातियों के बच्चे कैसे हैं, विभिन्न टाइप के हैं और उनके लिए समावेशी, समावेशी कक्षा क्या होती है, जहाँ पर हर तरीके बच्चों को समावेश कर दिया जाए। ओके, देखेंगे हम अपने ऑप्शंस को। अपनी उन अवधारणाओं और पूर्वाग्रहों पर चिंतन करके जो बच्चों के शैक्षिक अनुभव को सीमित करते हैं।
बिल्कुल ही सही बात है, यानी कि हमें अपनी जो सोच है, जो हमारी अवधारणाएँ हैं, उन पर क्या करने की ज़रूरत है, उन पर सोच विचार करने की ज़रूरत है और उन पर चिंतन करने चाहिए ताकि बच्चों के शैक्षिक अनुभव को सीमित ना कर सकें और हम उसे असीमित बना सकें। कक्षा में बच्चों के अनुभवों की विविधता को सम्मिलित करके कि बच्चा, बच्चे जो अपने साथ अनुभव लाते हैं, बहुत से टाइप के, किसी बच्चे का कुछ अनुभव होगा तो उनको सबको क्या करना चाहिए, कक्षा में शामिल करना चाहिए। तो दोनों ही ऑप्शन आपके यहाँ पे सही है। देखेंगे थर्ड वाला, संस्था में समानता की मूल संस्कृति पर बल देना। हाँ जी, एक टीचर मतलब एज ए टीचर आपको हमेशा क्या करना चाहिए, बच्चों को बराबर समझना चाहिए, किसी को कम या ज़्यादा नहीं समझना चाहिए, ठीक है। उसके बाद है छात्रों को प्रोत्साहित करके कि वे स्वयं को मानकीय पाठ्यक्रम के अनुकूल बना ले, यानी कि जो आपने स्टैंडर्डाइज्ड पाठ्यक्रम निर्धारित किया है बच्चे उसके अनुकूल हो जाएं। तो हमेशा याद रखना, आपको किसी भी चीज़ के अनुसार बच्चों को नहीं ढालना है, बल्कि हर चीज़ को बच्चे के अनुसार ढालना है। आपको चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन पे फोकस वहाँ पे करना है। ओके, कि आपका फर्स्ट ऑप्शन ही यहाँ पर क्या हो गया है, सही हो गया। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। रमनी की कक्षा में एक दृष्टिबाधित छात्र है। एक समावेशी कक्षा में इस संदर्भ में उसे क्या निर्देशात्मक समायोजन करने चाहिए? प्रकार के दर्शनात्मक प्रस्तुतिकरण देकर, यानी कि जिस बच्चे को दिखाई नहीं देता है आप उसके सामने दर्शनात्मक यानी कि जो दिखने लायक चीज़ें हैं वो करेंगे, तो ये तो आपका ऑप्शन फर्स्ट ही गलत हो गया। और उसके बाद है मुद्रित पुस्तकें उपलब्ध करवाकर, जो बच्चा देख नहीं पा रहा है उसको आप पुस्तकें देकर वहाँ पे क्या ही करोगे। त्रिविमीय नक्शे और चार्ट जैसे स्पर्शिक यानी कि जिसे वो छू कर समझ सकता है, तो ऑप्शन आपका यहाँ पे थर्ड सही हो जाएगा। छोटी मुद्रा वाली कार्य सीट क्यों भाई, जब वो पहले ही देख नहीं सकता है तो अब उसे आप और भी छोटा लिख के दोगे तो ये तो निगेटिव हो जाएगा। ओके, थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका रीना कक्षा में दी गई किसी भी समस्या को सुलझाने के लिए अलग-अलग तरकीबों के बारे में सोचती है, यह निम्न में से किसका प्रतीक है? तो भाई जब बच्चा आपका क्या करे, एक ही समस्या के लिए डाइवर्सिफाइड बेस में सोचे, तो ये क्या होता है आपका, ये होती है आपकी क्रिएटिविटी। हिंदी में इसको सृजनात्मकता कहते हैं और सृजनात्मकता को मैंने हमेशा बताया सीधा किससे जोड़ा गया है आपका, अपसारी सोच से यहाँ पर जोड़ा गया है। ओके, देखेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को, तो आपको ऑप्शन फोर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। राजू 61 के स्थान पर 16 लिखता है और बी के स्थान पर डी लिखता है, अक्सर भ्रमित है, ये किसके प्राथमिक लक्षण हैं? तो ये सीधा सीधा आपका क्या होता है, देखिए डिसलेक्सिया आपका यहाँ पे होता है।
ठीक है, स्वलीनता होता है बच्चे जब अपने आप में ही खोए रहते हैं, शैक्षिक असहायता नहीं है। लेखन होता है आपका डिसग्राफिया। ग्राफ क्या होता है? ग्राफ एक पेपर होता है जिस पे आप लिखते हो, तो डिसग्राफिया आपका किसने से संबंधित हो गया? लेखन से संबंधित आपकी जो प्रॉब्लम होती है वो कौन सी होती है? डिसग्राफिया। तो देखेंगे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक समावेशी कक्षा में विशेष बच्चों को किस प्रकार सहायता मिल सकती है? यानी कि समावेशी कक्षा आपकी क्या होती है? जहाँ के पे आपके हर तरीके के जो बच्चे होते हैं वो वहाँ पे पढ़ते हैं, है ना। तो इनमें क्या मतलब आपको करना चाहिए ताकि उन बच्चों को वहाँ पे सहायता मिल सके। ओके, तो देखेंगे हम व्यक्ति लक्ष्यों का निर्धारण, यानी कि जो व्यक्ति परक यानी कि प्रत्येक व्यक्ति के लिए जो लक्ष्य होने चाहिए, क्योंकि समावेशी कक्षा में आपके हर तरीके के बच्चे होते हैं, तो उसमें आपके किस बच्चे के लिए आपको कौन सा टारगेट फिक्स करना है, किस तरीके से वो वहाँ पे अपनी चीज़ों को सीख सकते हैं, तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, व्यक्ति लक्ष्यों का निर्धारण करना पड़ेगा। ओके, उसके बाद है आपका प्रतिस्पर्धात्मक संस्कृति, यानी कि अब देखो बच्चे जब एक तरीके के नॉर्मल होते हैं तो आप वहाँ पे प्रतिस्पर्धा वैसे भी आपका निगेटिव वर्ड है, और जब आपकी समावेशी कक्षा है तो उसमें आप प्रतिस्पर्धा नहीं करा सकते हो। उसमें आप क्या करोगे, सहयोगात्मक, यानी कि बच्चे आपस में मिलजुल कर सीखें, ग्रुप में सीखें, ग्रुप डिस्कशन होना चाहिए, चर्चा होनी चाहिए, परिचर्चा, लेकिन आप वहाँ पे प्रतिस्पर्धा यानी कि एक दूसरे से आगे निकलने की होड़ वहाँ पे नहीं लगवाओगे, तो सेकेंड आपका गलत हो जाएगा। उसके बाद है सहयोगात्मक अधिगम, ये आपका क्या है, पॉजिटिव पॉइंट है, तो ये भी आपका सही होगा। तो आपका फर्स्ट, उसके बाद मानकीकृत यानी कि सेंट्रलाइज्ड अधिगम नहीं होता है। आपको चाहे समावेशी कक्षा हो चाहे चाइल्ड सेंटर्ड हो, आपको क्या करना है, बच्चे के हिसाब से चीज़ों को चेंज करना है। मानकीकृत का मतलब होता है कि यानी कि जो आपको चेंज नहीं करना है, आप अप, अपने आप निर्देश दिए जा रहे हो और बच्चे को उनका पालन करना ही पड़ेगा। तो ये यहाँ पे आपका फर्स्ट और थर्ड यानी कि थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन, एक संरचनावादी परिप्रेक्ष्य में बच्चों को किस प्रकार समझा जाता है? यानी कि जो आपका कंस्ट्रक्ट क्लासरूम होती है उसमें बच्चों को क्या समझते हैं? तो क्या निष्क्रिय, तो निष्क्रिय तो आपको कहीं भी नहीं समझना है। छोटे वयस्कों के रूप में, छोटे वयस्कों के वो छोटे बच्चे हैं तो उसी रूप में रहेंगे। दुष्ट जीव तो बच्चों को कहना ही नहीं है, दुष्ट जीव के रूप में जिन सभ्य बनाने की जरूरत है। जी नहीं, बच्चे अपने आप में सभ्य हैं और पूर्ण हैं, आपको उनमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। बस उन्हें एक माहौल तैयार करके दो ताकि वो अपनी चीज़ों को, जो उनके अंदर कैपेसिटी है, उनको डेवलप्ड कर सके। तो अपने पर्यावरण को समझने की उत्सुकता लिए हुए बच्चे क्या होते हैं, यानी कि उन्हें हर चीज़ को सीखने की इच्छा होती है, हर चीज़ को जानने की वहाँ पे उत्सुकता उनको होती है। तो आपका ऑप्शन फोर इसमें सही हो जाएगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, बच्चों की असफलता के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? यानी कि जो बच्चे आपके फेल होते हैं, असफल होते हैं, तो उसमें कौन सा ऐसा रीजन है जो कि होता है वहाँ पर? तो बच्चों की असफलता का बच्चों की असफलता का गुण रोपण हमेशा उनके आनुवांशिक दोषों को किया जा सकता, बिल्कुल भी नहीं भाई। असफलता ये थोड़ी ना कि कोई बच्चा मतलब जन्म से ही ऐसा है कि वो सीख नहीं सकता। ओके, बच्चों की असफलता का कारण व्यवस्था द्वारा बच्चों की व्यक्तिगत ज़रूरतों को अनदेखा करना है। जब भी आपसे बच्चे फेल होंगे या बच्चों की गलतियां होंगी तो आपकी फेल वहाँ पे कौन होगा, आपका वहाँ पे अध्यापक फेल होगा, आपकी व्यवस्था फेल होगी, आपका करिकुलम फेल होगा, लेकिन बच्चे की इसमें कोई गलती वहाँ पे नहीं होगी। तो सेकेंड ऑप्शन आपका यही कह रहा है कि बच्चों की असफलता का कारण व्यवस्था द्वारा बच्चों की व्यक्तिगत जरूरतों, यानी कि आपने एक इंडिविजुअल हर व्यक्ति का ध्यान नहीं रखा, सब बच्चों को उनके हिसाब से आपने टीचिंग लर्निंग मटेरियल का यूज़ नहीं किया, आपने उनकी जो ज़रूरतें थी उनको पूरा नहीं कर पाया, इसलिए वो वहाँ पे फेल हुए हैं। इसके बाद देखेंगे थर्ड, ये बालक जो कभी स्कूल नहीं गए, अपने बच्चों की शिक्षा में रुचि नहीं रखते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। हाशिए पर समुदाय बच्चे अकादमिक सफलता प्राप्त करने में सक्षम नहीं है। आप कुछ भी नहीं कह सकते हो, कोई भी बच्चा कुछ भी कर सकता है। तो बच्चे में क्या होती है, बच्चे में हमेशा एक कैपेसिटी होती है चीज़ों को करने की। तो यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन इसके हिसाब से आपका सही हो जाएगा। ओके, आप लोग अपनी क्वेश्चन कॉपी पे लिखते रहिए कि आपने वहाँ पे कितने क्वेश्चंस को सही किया है और जिनको नहीं आप सही कर पा रहे हैं तो मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, आप उनमें देखिए कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है, कौन सी चीज़ है। और बाद में भी आप अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो आप बाद में मुझे कमेंट सेक्शन में भी वहाँ पे पूछ सकते हो। ओके, या फिर डायरेक्ट आप मुझे टेलीग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो, मैं आप सभी के क्वेश्चंस के जो भी डाउट होंगे आप मुझे पर्सनली वहाँ पे पूछ सकते हो। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, एक शिक्षिका अपनी प्राथमिक कक्षा में अर्थपूर्ण अधिगम को कैसे बढ़ावा दे सकती है, यानी कि कैसा अधिगम कराना है आपको, मीनिंगफुल अर्थपूर्ण अधिगम कराना है। तो बेधन तथा अभ्यास नहीं होगा, कभी भी आपको रटवाना नहीं है। प्रतिस्पर्धा भी आपका निगेटिव वर्ड है, इसको देखते ही आपको कटना काट देना है वहाँ पे। विषय वस्तु का निर्धारण विद्यार्थियों के जीवन के साथ स्थापित करके होना चाहिए, बिल्कुल ही सही बात है। यानी कि विषय वस्तु जो है वो बच्चों को जीवन से, उनके परिवेश से जोड़कर आपको क्या करनी है, सिखानी है। अधिगम की छोटी-छोटी उपलब्धियों के लिए पुरस्कार देना, आप अगर छोटी-छोटी उपलब्धियों के लिए पुरस्कार दोगे तो बच्चा बाहरी जो आपकी अभिप्रेरणा है उससे मोटिवेट रहेगा और ये बच्चों के लिए अच्छा नहीं होता है, अच्छा होता है आपकी आंतरिक अभिप्रेरणा। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। अनुपमा अपनी कक्षा में विज्ञान पढ़ाते हुए गणित के संप्रतियों के साथ संबंध बनाती है, यानी कि एक सब्जेक्ट को क्या करती है, दूसरे से ऐड करके, यानी कि उसके संदर्भ में पढ़ती है। इस प्रकार की शिक्षा शास्त्र, यानी कि इस प्रकार की जो आपकी लर्निंग होती है इसको हम क्या कहते हैं।
फर्स्ट है आपका अधिगम के स्थानांतरण और अंतः विषयात्मक अधिगम को बढ़ाता बढ़ावा देना। बिल्कुल सही बात है, यानी कि अधिगम के स्थानांतरण यानी उसने जो एक सब्जेक्ट में सीखा वो दूसरे सब्जेक्ट में उसको यूज़ कर रही है और विषयात्मक अधिगम यानी कि अंतः उसके अंदर से जोड़कर चीज़ों को पढ़ रही है। ओके, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। थर्ड सेकंड देखते हैं, ज्ञान के अर्जन में रुकावट उत्पन्न नहीं करेगा। भाई उसने जो सीखा है प्रीवियस नॉलेज बच्चे की कभी भी रुकावट आप में पैदा नहीं करती है। ओके, अधिगम के रुकावट उत्पन्न करेगा करेगा ही नहीं। छात्रों में भ्रांतियों को बढ़ावा भी नहीं देगा। तो इस तरीके से आप कितनी आसानी से अपने बाकी के ऑप्शंस को कट कर सकते हो। ये चीज़ आपको इस क्लास से सीखनी है ताकि आप वहाँ पेपर में जाके अपने क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी और एकदम ईजिली तरीके से और उनको बिल्कुल सही करके आ पाओ। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, ये जानकारियाँ किस स्मृति में संगठित होती हैं, यानी कि जो जानकारियाँ यहाँ पे कुछ दी जा रही हैं, आपकी स्मृति होती है, एक अल्प अवधि होती है, एक दीर्घ, एक संवादिक सांवेदिक होती है। तो इनमें देखेंगे हम यहाँ पे जो आपकी स्मृति है, बाइक की सवारी करने की प्रक्रिया, धुले कपड़ों को तह करने की प्रक्रिया, सात वर्ष की उम्र में एक पेड़ पर चढ़ने का अनुभव, यानी कि ये जितने भी काम दिए गए हैं ये आपकी देखो बाइक की सवारी करने की प्रक्रिया, यानी कि बाइक की सवारी आप ऐसा तो नहीं है कि करके फिर भूल जाओगे उसको, तो क्योंकि वो हम डेली धुले कपड़ों को तय करना तो हमारी किस में आ जाता है, हैबिट में। जो चीज़ें आपकी हैबिट में आ जाती हैं वो आपकी किस में चली जाती है, लॉन्ग टर्म मेमोरी, यानी कि जो दीर्घ अवधि स्मृति होती है उसमें चली जाती हैं। ओके, तो आपका यहाँ पे ऑप्शन टू सही हो जाएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन बच्चों की त्रुटियों को समझने के लिए सही है? निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन बच्चों की त्रुटियों को समझने के लिए सही नहीं है? यानी कि बच्चे की जो गलतियां होती हैं इनमें से कौन सा ऐसा है, निगेटिव पूछा गया है। ओके, यह कक्षा में छात्रों के ग्रेड और पदों को निर्धारित करने में मदद करता है, बिल्कुल भी नहीं करता है, क्योंकि बच्चों को आपको कभी भी ग्रेड में, पदों में उनको वहाँ पे डिवाइड आपको क्या करना होता है, नहीं करना होता है। ओके, शिक्षक को छात्रों की अवधारणात्मक समझ में अवगत करता, बिल्कुल, यानी कि जो उनकी कॉन्सेप्चुअल जो अंडरस्टैंडिंग है बच्चे की वो कैसी है ये अध्यापक को पता चलता है किससे, उनकी गलतियों से। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में त्रुटि की समझ सार्थक है, बिल्कुल ही, यानी कि अर्थ के सहित है, क्योंकि यह अधिगम प्रक्रिया का सहज हिस्सा है। ये सारे ही वर्ड्स देख लो, एक एक आपको एक एक ऑप्शन से एक एक क्वेश्चन मिलेगा वहाँ पे, त्रुटि वाला यानी कि गलतियों वाला आपसे हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। ठीक है, तो इसको समझ लो कि गलतियां आपके लिए क्या होती हैं, अवधारणात्मक समझ को अवगत कराती हैं, है ना, त्रुटि में सार्थक होती हैं, अधिगम प्रक्रिया का सहज हिस्सा होती हैं, यह बच्चों की सोच में अंतर्दृष्टि प्रदान करती हैं। इन तीनों ही ऑप्शन आपके ये पॉजिटिव हैं और यही आपकी क्या होती है, त्रुटि, यानी कि जो बच्चे गलतियां करते हैं उनकी विशेषताएं हैं ये। ओके, तो इनको आप ध्यान रखिएगा और ऑप्शन आपका जो यहाँ पे फर्स्ट सही हो जाएगा। कभी भी बच्चे को आपको ग्रेडिंग, लेवल, ये सारा चीज़ें हमें नहीं करनी होती हैं।
चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, किस प्रकार की प्रेरणा उन गतिविधियों से जुड़ी है जो अपने आप में आनंददायक व संतोषजनक है? अभी हमने बात करी थी कि आपकी प्रेरणा कितनी दो प्रकार की होती है, एक आपकी होती है इनर और एक आपकी होती है एक्सटर्नल। ओके, तो इसमें कौन सी अच्छी होती है मैंने अभी बताया था, आप लोग बताइएगा इसका आंसर मुझे। आंतरिक अप्रेरणा, गुण विषयक अप्रेरणा, बाह्य अप्रेरणा या स्थिति विषयक अप्रेरणा। इसका आंसर मैं आपको नहीं बताऊंगी, आप लोग मुझे इसका आंसर कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। ओके, चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, शिक्षिका की अपने विद्यार्थियों से अपेक्षाएं उनके अधिगम पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालती हैं। बिल्कुल डालती हैं। टीचर अपने जो स्टूडेंट से जो अपेक्षा करता है वो बच्चे को बहुत मोटिवेट करती हैं। अगर वो निगेटिवली करेगा तो वो निगेटिव सोचेगा, निगेटिव पढ़ेगा, लेकिन निगेटिव लर्निंग होगी। अगर वो पॉजिटिव टीचर करेगा तो, इसलिए एक टीचर को हमेशा अपने बच्चों से क्या करनी चाहिए, अपेक्षाएं रखनी चाहिए। ओके, का अधिगम के का विद्यार्थियों के अधिगम से कोई सह संबंध नहीं है, बिल्कुल गलत बात है, बहुत बहुत सह संबंध है और वो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। विद्यार्थियों के अधिगम और उनकी स्वयं की क्षमता किसी प्रकार का प्रभाव नहीं डालती है भाई, तो बच्चा फिर सीखेगा कैसे। ओके, बच्चों के अधिगम के लिए एकमात्र एकमात्र निगेटिव है, केवल है, एकमात्र है, ही है, ये आपके सारे क्या हैं, निगेटिव वर्ड्स हैं, ये टैग वर्ड्स हैं, इनको ध्यान रखिएगा। इसी तरीके से आपको क्वेश्चंस में वहाँ पे मिलेंगे, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर भी सही हो जाएगा। ओके, चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका यहाँ, बाल केंद्रित कक्षा का सृजन कैसे किया जाता है, यानी कि जो चाइल्ड सेंटर्ड आपकी कक्षा होगी उसका आप सृजन कैसे करोगे। तो शिक्षार्थियों को उनके निष्पादन के बारे समय पर प्रतिपुष्टि देकर, यानी कि आप क्या करोगे, आप बच्चों को देखते हैं। उसके बाद है विद्यार्थियों को प्रश्न पूछने के लिए हतोत्साहित नहीं करना। आपको क्या नहीं करना है, कभी भी बच्चे को हतोत्साहित नहीं करना है प्रश्न पूछने से। बारंबार परीक्षा लेकर भी आप बच्चे को अच्छा नहीं सिखा सकते। विद्यार्थियों में प्रतिस्पर्धा मैंने आपको पहले ही बता दिया, निगेटिव वर्ड्स हैं, तो आपको इस तरीके से क्वेश्चंस को पकड़ना है वहाँ पे, ताकि आप फटाफट सेकंड्स में अपने क्वेश्चन को वहाँ से करके जा सको। अब तीन निगलेक्ट हो गए हैं तो आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है जो कि है आपका फर्स्ट, तो फर्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 क्या प्रस्तावित करती है? एनईपी से 100% आपके एक से दो क्वेश्चन आएंगे बिल्कुल, ठीक है, तो इसको ध्यान से सुनो बिल्कुल। विद्यालय की पाठ्यचर्या की विषय वस्तु में कटौती, बिल्कुल राष्ट्रीय शिक्षा नीति ने बिना बोझ के शिक्षा यानी कि लर्निंग विदाउट बर्डन पे एनसीएफ भी कहती है, एनईपी भी कहती है, आपकी जितनी भी ये बच्चों से रिलेटेड दस्तावेज होती है ये सभी यही कहते हैं। तो विद्यालय की पाठ्यचर्या की विषय वस्तु में कटौती यानी कि बच्चों को थोड़ा कम पढ़ाओ बट क्वालिटी वाइज पढ़ाओ, ओके, क्वांटिटी नहीं क्वालिटी चाहिए।
विद्यालय की पाठ्यचर्या में लचीलेपन, यानी कि बच्चों को लचीलापन होना चाहिए बच्चों पाठ्यचर्या में, ताकि बच्चे वहाँ पे अपनी मर्जी से चीज़ों को सीखें, देखें। ओके, उसके बाद है रटंत अधिगम को महत्व देना। आपका कोई भी ऐसा नहीं है जो कहेगा कि आप रटने को बढ़ावा दो, तो यही आपका गलत है। अब देखना आप थर्ड जिसमें हो उनको काट दो, ये थर्ड है काट दिया हमने, इसमें थर्ड नहीं है, इसमें भी थर्ड है, दो कट गए, अब आपके दो रहे सेकेंड और फोर्थ। तो हमारा क्योंकि फर्स्ट भी है हमारे साथ में, तो आपका ऑप्शन यहाँ पे कौन सा सही हो जाएगा, विवेचनात्मक चिंतन को महत्व देना, ये भी आपका क्या है, एक अच्छा और पॉजिटिव पॉइंट है। ओके, तो देखेंगे हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को, और सेशन पसंद आ रहा है तो लोगों के साथ शेयर कीजिएगा, इसको लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको क्वेश्चंस कैसे लगे। ओके, अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को, नेक्स्ट है आपका कथन और तर्क वाला दिया है आपको। एक बच्चे की विकास की प्रगति को उसी उम्र के बच्चों के विकास की दर से तुलना करके सटीकता से मापा जा सकता है। यहीं पे आपका ये क्या हो गया, गलत हो गया, यानी कि बिल्कुल सटीकता से नहीं, आप थोड़ा बहुत अनुमान वहाँ पे लगा सकते हो, इसलिए आपका ए क्या हो गया, गलत हो गया। ओके, देखेंगे हम नेक्स्ट अपना विकास का स्वरूप व गति सभी बच्चों के लिए एक समान नहीं होती है। आपको हमेशा बताया है सांस्कृतिक परिवेश में भी समान रहता है सबकी, जब संस्कृति अलग होती है, जब सबका वातावरण यानी कि सबका परिवेश अलग होता है, तो आप ये बताइए मुझे कि विकास वहाँ पर कैसे सेम रह सकता है। ओके, तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन हो जाएगा, आप लोग बताइएगा कमेंट सेक्शन में इसका क्या ऑप्शन होगा। यहाँ पे देखते हैं हम लोग इसको नीचे, तो आपका जो ए और आर दोनों ही क्या हो जाएंगे, दोनों ही आपके यहाँ पे गलत हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ यहाँ सही होगा। ओके, देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन को। जब तक मैं क्वेश्चन को पढ़ा करूँ आप लोग ट्राई कीजिए कि आप उसका आंसर मुझसे पहले वहाँ पर दो। देख, तो नेक्स्ट है आपका, एक बच्ची फुटबॉल खेलना सीखने से पहले कूदना व छलांगे मारना सीखती है। यानी कि वो क्या करती है, वो फुटबॉल खेलना यानी कि एकदम पर्टिकुलर खेलने से पहले पहले कूदना स्टार्ट करती है, फिर छलांगे लगाना स्टार्ट करती है। ये जो आपका होता है ये होता समीपस्थ दूरस्थ विकास, यानी कि आपका जो होता है ये प्रॉक्सिमो डिस्टल। इससे बच्चे पहले क्या करते हैं, पहले वो कुछ जैसे कि बच्चों की हाथ, पहले आपने देखा होगा बच्चा जब छोटा होता तो कोई भी चीज़ पूरी हथेली से पकड़ता है, उसके बाद वो फिंगर्स पे अपना वो ले आता है। तो पहले वो कूदना छलांगे यानी कि पूरे बॉडी का यूज़ कर रही थी, फिर धीरे धीरे उसने पैरों पे अपने वो कर लिया। तो ये आपका जो हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन आपका यहाँ पे हो। तो आपका शीर्षगामी क्या होता है, जो कि आपका सिर से पैर की तरफ चलता है, यानी कि सेफेलोकॉडल कहते हैं इसको। ये दोनों आप ऐसे रट लो जैसे कि ना आपने अभी पेपर दिया है और पेपर में आपको करना ही करना है, हंड्रेड परसेंट आएगा।
मैंने यहाँ पे वही क्वेश्चन शामिल किए हैं जो कि आपके प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। जैसे कि आपको क्वेश्चन जब पेपर में जब आप देने जाओगे कंप्यूटर पे वहाँ पे एग्जाम, तो आपको सेम यही क्वेश्चन वहाँ पे मिलेंगे। ओके, तो मुझे निम्नलिखित में से विकास किसके बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, यानी कि जो आनुवंशिकता व पर्यावरण की अंतःक्रिया का उत्पाद है। विकास कुछ हद तक पूर्वानुमान लगाया जा सकता है। ओके, विकास की दर एक समान सार्वभौमिक है। क्या कह रहे हैं ये आपसे? विकास की जो दर है वो एक समान सार्वभौमिक है। ओके, विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर जाता है। बिल्कुल विकास पहले कहाँ जाता है? बिल्कुल पहले आपकी जो नॉर्मल जो आपकी होते हैं वो पहले हम लोग सामान्य चीज़ें जनरल चीज़ें सीखते हैं और फिर उसकी से हम विशिष्टता की तरफ बढ़ते हैं। विकास आनुवंशिकता एवं वातावरण से अंतःक्रिया का उत्पाद होता है, बिल्कुल सही है, इसलिए आपका यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। विकास कुछ हद तक पूर्वानुमान बिल्कुल सही बात है, सटीकता से नहीं लगा सकते बट आप कुछ हद तक इसका पूर्वानुमान वहाँ पे लगा सकते हैं। आपका थर्ड ऑप्शन गलत है, एक समान दर नहीं होती है विकास की, तो ये आपका ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाएगा और हमसे गलत ही पूछा था, तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा आपका, थर्ड इसमें सही हो जाएगा। आप लोगों के कितने आंसर सही आए लास्ट में कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, बच्चे अपनी संस्कृति में व्यवहार करने के लिए उपयुक्त तरीके अपने दोस्तों, मीडिया जैसे कई स्रोतों से सीखते हैं। बिल्कुल सीखते हैं। समाजीकरण एक प्रक्रिया है जो बहुत से औपचारिक व अनौपचारिक साधनों के जरिए होती है, यानी कि आपका जो समाजीकरण होता है वो आपका बहुत सारे अनौपचारिक और औपचारिक जो आपके जरिए होते हैं उन सभी के द्वारा होता है। तो ये आपके दोनों ही कथन आपके यहाँ पे क्या है, सही है, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका यहाँ, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था के बच्चों के लिए एक शिक्षिका को, यानी कि मूर्त संक्रियात्मक जो कि आपकी जीन पियाजे की थर्ड स्टेज है जहाँ पर बच्चे मूर्त चिंतन कर लेते हैं, तो उनके लिए शिक्षिका को क्या करना चाहिए? तो जो मूर्त चिंतन कर पाते हैं उनके लिए अमूर्त संरचनाओं को सरोकार नहीं करेंगे आप। इस तरीके से आपको निगेटिव वर्ड पकड़ते ही ऑप्शन को कट करना है वहाँ पे। ओके, वस्तुओं और विचारों को जटिल, मैंने बताया था अभी, मैंने अभी हिंदी पेडागॉजी से रिलेटेड टैग वर्ड्स डाले थे, उनको जरूर देखिएगा, वो आपको सारी पेडागॉजी में हेल्प करने वाले हैं और बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, जिससे कि आपका CTET का पेपर बहुत जल्दी हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे नेक्स्ट है आपका, ऐसी समस्याएं देनी चाहिए जो उच्च स्तरीय मूर्त सोच पर आधारित हों, यानी कि किस पर आधारित होनी चाहिए, उच्च स्तरीय मूर्त सोच पर। ऐसी समस्याएं देनी चाहिए जो तर्कपूर्ण वैज्ञानिक समझ की आवश्यकता हो यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पे जो है देखेंगे फर्स्ट क्वेश्चन आपका, अमूर्त संरचनाओं से सरोकार करने के लिए खूब अभ्यास करवाना चाहिए, यानी कि पहली तो आपको अमूर्त में नहीं जाना है और फिर आपको ड्रिल और प्रैक्टिस नहीं करानी है। वस्तुओं और विचारों को जटिल से वर्गीकृत करने के मौके मुहैया कराने चाहिए। जहाँ पर भी आप बच्चे को अवसर दोगे, बच्चे को मौके मुहैया कराओगे, वो क्या होती हैं, वो सारी ही आपकी क्या होती हैं, पॉजिटिव पॉइंट्स होते हैं। ओके, ऐसी समस्याएँ देनी चाहिए जो तर्कपूर्ण वैज्ञानिक समझ की आवश्यकता हो, ये आपका फोर्थ स्टेज के लिए है। ऐसी समस्याएँ देनी चाहिए जो उच्च स्तरीय मूर्त सोच पर आधारित हो, यानी कि यहाँ पे उनमें उच्च स्तरीय जो आपका चिंतन है वो यहाँ तक नहीं आता है, तो आपका सेकंड ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, क्योंकि आपको क्या करने चाहिए, मौके मुहैया कराने चाहिए। ये आप इसमें प्लस पॉइंट था और इसीलिए आपका ये क्या हो गया है, सही हो गया है। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका यहाँ, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा समझ बना लेता है कि प्रतीकों का इस्तेमाल वस्तुओं को प्रतिनिधित्व करने के लिए किया जा सकता है। अगर इस बच्चे के सामने साइकिल नहीं है तब भी साइकिल शब्द सुनकर उसके मस्तिष्क में एक प्रतिबिंब बन जाता है। तो ये जो होता है आपका वस्तु स्थायी तो आपका हो जाता है सेकेंड स्टेज में, जो कि आपकी होती है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। मूर्त में आपका मूर्त चिंतन आता है, अमूर्त में आपकी हाइपोथेटिकल जो चिंतन होती, थिंकिंग होता है, वो आता है इसमें। ओके, उसके बाद है आपका पूर्व परंपरागत, ये आपकी किसकी है, कोहलबर्ग की अवस्था है, ये आपकी जीन पियाजे की नहीं है, तो आपका सेकेंड ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, अनव तीन अंकों की संख्याओं को जोड़ करने में अकेले संघर्ष करता है, यानी कि लेव वाइगोत्स्की से, जीन पियाजे से, बालक विकास, पर्यावरण से, आपके समाजीकरण से, मतलब इतने गिने चुने टॉपिक्स है ना, इनसे बार बार रिपीटेशन क्वेश्चंस का इतना हुआ है। और एक बात और, हम लोग जो अभी शिफ्ट्स आपकी जैसे ही एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे आपके फिफ्टीन के बाद कभी भी हो सकते हैं, तो वो जो जितनी भी शिफ्ट होंगी उनका एनालिसिस करेंगे हम, तो चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आपको इस तरीके की इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और इम्पॉर्टेंट क्लासेस आपको यहाँ पर हमेशा मिलती रहेंगी। तो क्या है, अकेले संघर्ष करता है किंतु शिक्षिका की मदद से वह ऐसा करने में सक्षम हो जाए है। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार यह क्या दर्शाता है, तो देखेंगे हम यहाँ पे लेव वाइगोत्स्की के अनुसार ये क्या दर्शाएगा यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पे इन्होंने क्या पूछा है, शिक्षिका की मदद से वह ऐसा करने में सक्षम है, तो ये क्या हो गया, ये आपका है समीपस्थ विकास का क्षेत्र, यानी कि प्रतीकवाद नहीं है, परिपक्वता भी नहीं है, पुनर्बलन भी नहीं है, ये आपका सीधा सीधा क्या है, ये है आपका समीपस्थ विकास का क्षेत्र, यानी कि वो कर सकता था, संघर्ष कर रहा था, लेकिन जब मैम ने हेल्प कर दी तो उसने उन चीज़ों को वहाँ पे कर लिया है। ओके, चलिए वाइगोत्स्की के अनुसार अधिगम क्या है, यानी कि लेव वाइगोत्स्की ने अधिगम को क्या कहा है? तो लेव वाइगोत्स्की ने ज्ञान के निर्माण की सक्रिया, ज्ञान प्राप्ति के लिए निष्क्रिय प्रक्रिया तो कोई भी नहीं कहेगा आपका, चाहे कोई भी मनोवैज्ञानिक हो, जितने भी आपके रचनावादी हैं वो तो बिल्कुल भी नहीं कहेंगे। अभ्यास व दोहराव की प्रक्रिया भी नहीं है, उद्दीपन और प्रतिक्रिया के संबंधों की प्रक्रिया भी नहीं है। तो ज्ञान निर्माण की सक्रिय प्रक्रिया, यानी कि सक्रिय लिख दिया इन्होंने, सक्रिय प्रक्रिया। ओके, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आप जल्दी से क्वेश्चन को पढ़ने की हैबिट डालिए, क्योंकि उससे आपको क्या होगा, बहुत ही हेल्प मिलने वाली है। आसना का आसना अच्छा करती है क्योंकि वह दूसरों को अच्छा, दूसरों द्वारा अच्छा देखा जाना चाहती है। वह लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास के किस चरण में है, यानी कि good girl good boy. Okay, तीन चरण होते हैं आपके, कितने होते हैं, एक दो तीन, और सब में क्या होती हैं, दो दो स्टेजेस होती हैं, है ना। तो क्या कर सकते हो आप इसको, एक होता है आपका पूर्व पारंपरिक, एक होती है आपकी पारंपरिक, और एक होती है आपकी उत्तर पारंपरिक। अमूर्त संक्रियात्मक जीन पियाजे की अवस्था है जो आपकी होती है ये। अच्छा गुड बॉय गुड गर्ल, ये आपका सेकेंड अवस्था का फर्स्ट, यानी कि फर्स्ट स्टेज, थर्ड स्टेज आपकी होती है। तो ये आपकी किस में आ जाएगी, पारंपरिक, यानी कि सेकेंड ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ओके, प्रगतिशील शिक्षा में सीखने का स्वरूप सामाजिक होता है, बिल्कुल होता है जी। प्रगतिशील शिक्षा में सामाजिक तरीके से मिलजुल के ग्रुप में इस तरीके से आप सीख सकते हो। पाठ्य पुस्तकें सीखने, सीखने का एकमात्र एकमात्र आपका निगेटिव वर्ड है, काट दो इसको। बैठने की व्यवस्था पूरी तरह से तय नहीं होती है, लचीलापन होता है, बच्चे इधर उधर भी बैठ सकते हैं। पाठ्यचर्या मानकीकृत नहीं होती है, बच्चे के अनुसार आप पाठ्यक्रम, पाठ्यचर्या, अपनी शिक्षण पद्धतियों सभी में क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। तो आपका ऑप्शन यहाँ पे कौन सा सही हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किस पर बल देती है, ऑप्शन बताइएगा आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे कि राष्ट्रीय जो आपकी शिक्षा नीति है वो किस पर बल देती है, बताइए। तो फर्स्ट ऑप्शन देखेंगे हम, लचीला बहुस्तरीय गति आधारित अधिगम। ओके, उसके बाद है बच्चों के केबल, केबल नहीं होगा भाई, केबल आपका निगेटिव वर्ड है। मानकीकरण आपका राष्ट्रीय पाठ्यचर्या के मानकीकरण पर, मानकीकरण आपका निगेटिव वर्ड है यहाँ पे। बच्चों के स्मरण कौशलों के मापन, यानी कि बच्चों ने कितना रट लिया है इस पर हम ध्यान देंगे, बिल्कुल भी नहीं। तो हमारा एक ही ऑप्शन यहाँ पे सही है, लचीला बहुस्तरीय गति आधारित अधिगम, यानी कि आपका कैसा होना चाहिए, फ्लेक्सिबल होना चाहिए, मल्टी डायमेंशनल होना चाहिए, इस तरीके से आधारित आपका अधिगम वहाँ पे होना चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता हार्वर्ड गार्डनर द्वारा प्रतिपादित अंतःवैयक्तिक बुद्धि का आलेख करती है? अंतर्वैयक्तिक, आप देखो इतनी आसानी से चीज़ों को समझ सकते हो अगर आप जरा सा अपना माइंड यूज़ करोगे। वहाँ पे देखो अंतर क्या होता, अंतर अब किसी दो व्यक्तियों में ही तो पाया जाता है, ऐसा तो है नहीं कि आप में ही अंतर पाया जाएगा। तो अंतर्वैयक्तिक जो बुद्धि होती है वो दूसरे के विचारों को समझने के लिए वहाँ पे काम में आती है। यानी कि जब कोई दूसरे के विचारों को बहुत अच्छे से समझता है, इच्छाओं को समझता है, तो वो अंतर्वैयक्तिक बुद्धि होती है उसमें। और जब कोई खुद को स्वयं को समझता है तो वो अंतः, अंतः का मतलब अपने अंदर। तो इस तरीके से आप चीज़ों को वहाँ पर डिफरेंस कर सकते हो। तो यहाँ पे क्या है, अंतर्वैयक्तिक यानी कि दूसरे के विचारों को समझने की जो बुद्धि होती है, मौखिक व लिखित भाषा नहीं होगी, ध्वनि व ताल नहीं होगी। ध्वनि व ताल होती है आपकी म्यूजिकल इंटेलिजेंस, ओके, संगीतज्ञ बुद्धि जो होती है, दूसरों के विचारों व इच्छाओं को समझने की क्षमता आपकी यहाँ पे क्या होती है, ये होती है आपकी अंतर्वैयक्तिक बुद्धि। ओके, चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट देखना आप लोग और ऑप्शन बताना मुझे। नेक्स्ट देखो आप क्या है, वाइगोत्स्की के संरचनावाद में किसकी भूमिका अहम है? यानी कि जो वाइगोत्स्की का संरचनावाद का जो सिद्धांत है उसमें किसकी भूमिका पर उन्होंने बहुत ज़्यादा जोर दिया है? तो भाषा पर आप बताइएगा मुझे, परिकल्पना पर या स्कीमा के विकास पर या इनाम व सजा पर। तो यहाँ पे देखो आपको एलिमिनेशन मेथड यूज़ करना होता है ज़्यादातर क्वेश्चंस में। ओके, तो इनाम व सजा वाइगोत्स्की ने बात नहीं की, स्कीमा की बात जीन पियाजे करते हैं, परिकल्पना की बात भी जीन पियाजे करते हैं। तो आपके पास एक ही ऑप्शन बचता है जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट देखेंगे हम, बच्चों के सीखने का आकलन करने के लिए एक शिक्षिका को किन तरीकों का इस्तेमाल करना चाहिए? यानी कि बच्चों के लिए कौन सा आकलन है, सीखने के लिए, है ना, सीखने, बच्चों को सीखने का आकलन करने के लिए। तो आकलन आपका कितने तरीके से होता है, आपका एक तो होता है फॉर्मेटिव, फॉर्मेटिव होता है आपका जो आप डे बाय डे या मतलब वीक बाय वीक इस तरीके से आपके बहुत सारे बच्चों के पेपर वगैरह अब होने लगे हैं, मंथली भी होते हैं, वीकली भी टेस्ट होते हैं। ये होकर करते रहोगे तो उन पर एक बर्डन नहीं बनेगा और वो चीज़ों को वहाँ पे अच्छे से बेहतर कर पाएंगे। तो कक्षा में की गई अंतःक्रिया बिल्कुल ध्यान रखनी चाहिए टीचर को, है ना। परियोजना आपका पॉजिटिव वर्ड है, हमेशा होना चाहिए। पोर्टफोलियो भी आपका पॉजिटिव वर्ड है। और सेल्फ असेसमेंट यानी कि बच्चे को भी खुद अपना असेसमेंट करना चाहिए, जैसे कि आप लोग अभी अपना असेसमेंट यहाँ पे कर रहे हो। तो ये चारों ही आपके क्या हैं, पॉजिटिव हैं। तो आपका First, second, third and fourth, यानी कि जहाँ पे आपके चारों हैं तो वो आपका थर्ड ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो वर्ड्स दिए हैं ये आपके पॉजिटिव वर्ड्स हैं, ये जहाँ भी आएंगे वो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलेंगे नेक्स्ट ऑप्शन क्वेश्चन पर। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार मूल्यांकन का उद्देश्य किसकी जानकारी देता है? यानी कि जो आपका मूल्यांकन होता है, असेसमेंट होता है, उसका उद्देश्य क्या होता है? विद्यार्थी को कक्षा व कक्षा के बाहर कैसे सहायता दी जा सकती है? बिल्कुल। विद्यार्थी का उसके सहपाठियों की तुलना में चन ये नहीं होता है, आपको बच्चों में तुलना नहीं करनी है। विद्यार्थी के सीखने में कमियां व अभाव ताकि उसकी असफलता की पुष्टि की पहचान की जा सके। आप बच्चे में कभी भी कमियां नहीं ढूंढोगे, ओके। विद्यार्थी के रटने की क्षमता की जानकारी, तो रटने पे आपको फोकस नहीं करना है। हमारे पास एक ही ऑप्शन है, यानी कि ये इसलिए होता है ताकि आप बच्चे को क्लास में या क्लास के बाहर भी बच्चे को प्रॉब्लम होती है, आप उन चीज़ों पर ध्यान दो और उसकी हेल्प कर सको। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा, ओके। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट देखेंगे हम, निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा समावेशन में बाधक है? यानी कि एक ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपको बच्चों को समावेशित नहीं करने देती है, उसमें क्या करती है, बाधित है, ओके। तो कक्षा का अनुशासन एक दूसरे के लिए परस्पर समान सम्मान पर आधारित होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। सभी को क्या करना चाहिए, सबका सम्मान करना चाहिए, है ना। उसके बाद है आपका सामग्री को केवल कुछ विद्यार्थियों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए डिज़ाइन किया जाना चाहिए। ये आपका देखो पहले तो केवल ही आपका निगेटिव वर्ड है, और ये इन्होंने जो पूरी बात कही है वो भी आपकी निगेटिव है कि आप कुछ बच्चों को ले लोगे, बाद बाकी बच्चों को आप कैसे छोड़ सकते हो वहाँ पर, है ना। तो यही आपका ऑप्शन यहाँ पे सेकंड सही हो जाएगा। देखेंगे थर्ड वाला, शिक्षा शास्त्र सभी विद्यार्थियों की भागीदारी को प्रोत्साहित करता है। बिल्कुल, सभी बच्चे जब पार्टिसिपेट करेंगे तो शिक्षा क्या होगी, बेहतर होगी। विद्यार्थियों को अधिगम के व्यक्तिगत लक्षणों को पूरा करने के लिए समर्थन दिया जाता है, बिल्कुल दिया जाता है। बच्चे जहाँ पे अटकते हैं उनको हम क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। तो फर्स्ट सेकंड ऑप्शन आपका यहाँ सही हो जाएगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन हाशिए के समूहों के विद्यार्थियों को शामिल करने में बाधा उत्पन्न करता है? हाशिए पे प्लीज यार, हाशिए पे कौन बच्चे होते हैं जिनको किसी भी तरीके से, चाहे फिर वो सांस्कृतिक हो या आर्थिक हो या फिर सामाजिक हो, किसी भी तरीके से आपने मतलब किसी भी चीज़ से वंचित किया गया है, चाहे फिर वो शिक्षा हो, है ना। तो इस तरीके से वो बच्चे किस पे होते हैं, हाशियों पे। तो उनमें क्या ऐसी एक चीज़ है जो क्या करती है, बाधा उत्पन्न करती है। शैक्षिक संस्थानों तक पहुंच देखेंगे, अधिकारों में समता, भाग लेने का अवसर या सामाजिक वार्तिकाग्र।
शैक्षिक संस्थानों तक पहुंच भी हो ही जाती है। अधिकारों में समता भी आपको कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ से मिली है। भाग लेने का अवसर भी सबको दिया जाएगा, लेकिन सामाजिक वार्तिका यानी कि जो समाज में लोगों ने एक धारणाएं बना रखी हैं, उन्हें जो मतलब वो कह मतलब पहले से ही कहते हैं कि ये मतलब इस एक पर्टिकुलर कास्ट से हैं इसलिए ये नहीं पढ़ सकते हैं, ये जो भी क्वेश्चन है पढ़िएगा आप लोग और इसका जवाब दीजिएगा मुझे कमेंट सेक्शन में। निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम अक्षमता सुसंगत रूप से लिखने की क्षमता को सीधे प्रभावित करती है? यानी कि किससे पूछा गया है, राइटिंग से रिलेटेड पूछा गया है आपसे। तो राइटिंग से रिलेटेड आपका क्या होता है? डिस्कैलकुलिया होता है, डिस्ग्राफिया होता है, डिसलेक्सिया होता है या डिस्प्रैक्सिया होता है। तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर इसका कीजिएगा। ओके, चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास श्रवण विद्यार्थियों को सफल समावेशन में बाधा उत्पन्न करेगा? यानी कि ऐसे बच्चे जिनको सुनने में प्रॉब्लम है। देखेंगे हम अपने ऑप्शंस को। विद्यार्थियों को अपने आप से बात करके सोचने दें, अच्छा अच्छा तरीका है आपका। विद्यार्थियों को मौखिक परीक्षा के बजाय लिखित परीक्षा दें। ओके, यानी कि उनको सुनने में दिक्कत है तो उनको बोलने के बजाय आप क्या करोगे, लिखित परीक्षाएं वहाँ पर उनको दोगे। ठीक है, ये भी आपका। बाद में उपयोग करने के लिए टेप पर दत्त कार्य के निर्देश रखें, यानी कि आप उसको लाउडली बोले, थोड़ा सा टेप पर दें ताकि वो उन चीज़ों को सुन सके। दत्त कार्यों के लिए मौखिक निर्देश, ये आपका यहाँ पे सही नहीं होगा क्योंकि देखो बच्चे को ऑलरेडी सुनने में प्रॉब्लम है, तो आप मौखिक की जगह उसको रिटन पे या विजुअलाइजेशन इन सारी चीज़ों पे आप क्या करोगे, आप इन पर ज़्यादा ध्यान दोगे तो यही आपकी क्या हो जाएगी, इसमें बाधा उत्पन्न करेगी। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, निम्नलिखित में से प्रतिभावान विद्यार्थी की विशेषता कौन सी है? यानी कि जो प्रतिभावान विद्यार्थी होते हैं उनकी क्या विशेषता है? धीमी समझ नहीं भाई, वो प्रतिभाशाली है तो उनकी बहुत तेज समझ होती है। जिज्ञासा तो उसमें कूट कूट के भरी होती है, जिज्ञासा की कमी नहीं होती है। सोच में सटीकता की आवश्यकता, सोच में सटीकता की आवश्यकता, ओके। आसान कार्यों को चुनने की प्रवृत्ति, यानी कि जो आसान कार्य होते हैं वो नहीं चुनते, वो टफ कार्य को चुनते हैं। तो सोच में सटीकता की आवश्यकता, यानी कि वो उनकी जो थिंकिंग होती है वो कैसी होती है, एकदम हाई लेवल की होती है और बहुत ही क्रिएटिव होते हैं, सारी चीज़ों को बहुत जल्दी से कर लेते हैं। ओके, तो थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, एक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों के में बोध कौशल को सुसाध्य करना चाहती है, इस उद्देश्य के लिए उसे निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए? बचना चाहिए मतलब आपसे क्या पूछा है, निगेटिव पूछा है आपसे। ओके, संकल्पना मानचित्रण, कॉन्सेप्ट मैप, तो कॉन्सेप्ट को समझने के लिए कॉन्सेप्ट मैप तो आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, ये आप करोगे। संदर्भहीनता नहीं, संदर्भ सहित सिखाना है आपको, तो यहाँ पे आपका सेकेंड ऑप्शन गलत हो जाएगा। रूपरेखीकरण सही है, आप प्रस्तावना बनाओगे, आप उसका सारांशीकरण करोगे, एक्सप्लेन करोगे चीज़ों को, तो आपका सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाएगा, क्योंकि आपको संदर्भहीनता नहीं, संदर्भ सहित चीज़ों को बच्चों को सिखाना होता है। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, विद्यार्थियों में एक संप्रत्यय के अधिगम को सुसाध्य करने के लिए एक शिक्षक को निम्न में से क्या करना चाहिए? यानी कि बच्चों में क्या करना चाहिए अधिगम को सुसाध्य करने के लिए? नई जानकारी और पिछले ज्ञान के बीच संबंध बनाने से बचें, बचें नहीं भाई आपको, बल्कि बनाना चाहिए। ये आपके लिए क्या है, पॉजिटिव वर्ड्स है। उसके बाद है नियमों को समझने और अवधारणा की विशेषताओं को परिभाषित करने पर ध्यान दें, बिल्कुल हो सकता है। उसके बाद है विषय वस्तु से संबंधित आवश्यक और गैर, गैर आवश्यक जानकारियों को मिश्रित कर दें। मिश्रित कर दोगे बच्चे को वैसे ही समझने में प्रॉब्लम है, तो ये आपका नहीं होगा। उसके बाद है सामग्री और जानकारी को अत्यधिक मूर्त और जटिल रूप में प्रस्तुत करना, तो सामग्री को अत्यधिक मूर्त और जटिल रूप में प्रस्तुत करें तो आपको ना तो अधिक अत्यधिक मूर्त करना है और ना ही अत्यधिक जटिल रूप से करना है। ओके, तो आपका जो ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा वो आपका कौन सा हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन सही हो जाएगा। यानी कि नियमों और समझने की अवधारणाओं को, विशेषताओं को परिभाषित करें बच्चे को, मतलब क्या करें, उसको एक्सप्लेन करें चीज़ों को अच्छे से, उसको समझने के लिए वहाँ पे ध्यान दें। देखो परिभाषित करना वैसे आपका अच्छा वर्ड नहीं माना जाता है यहाँ पर, लेकिन एक भी ऑप्शन जब आपका सही नहीं है तो इसलिए हम इसके साथ ही जाएंगे। चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा कारक अकादमिक प्रदर्शन में विद्यार्थियों की सफलता के लिए जिम्मेदार नहीं है? यानी कि जो बच्चे एकेडमिक में फेल होते हैं उसमें कौन सा कारक जिम्मेदार नहीं है? तो बोरियत की वजह से होते होंगे, तनाव होता है, भय होता है, जिज्ञासा बच्चों को सीखने के लिए होती है, ना कि उन्हें तनाव देगी या फिर वो फेल होंगे इससे। तो थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका, एक संप्रत्यय को पढ़ाते समय एक शिक्षक एक ऐसा उदाहरण दे रहा है जिससे उस संप्रत्यय से जुड़ी श्रेणी की सबसे महत्वपूर्ण मूल विशेषताएं हैं। ऐसे उदाहरण को क्या कहा जाएगा? कि ये तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट होता है, तो उसको हम एक भ्रांति कहेंगे। भ्रांति तो मेरे हिसाब से नहीं होना चाहिए। ओके, उसके बाद है आपका, सॉरी, भ्रांति नहीं होना चाहिए। एक गैर उदाहरण, गैर उदाहरण भी नहीं है, वो उससे रिलेट करके उदाहरण दे रहे हैं, एक अपवाद तो हो ही नहीं सकता। तो एक आद रूप यानी कि एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट एग्जाम्पल होगा किसके लिए, बच्चों के लिए। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक निर्दिष्ट लक्ष्य तक पहुंचने के लिए विद्यार्थियों को उनकी संज्ञानात्मक क्षमताओं पर चिंतन करने के लिए प्रोत्साहित करके एक शिक्षक निम्नलिखित के किस के विकास को सुगम बना रहा है? यानी कि जो बच्चे हैं उनकी संज्ञानात्मक क्षमताओं पर चिंतन करने के लिए उन्हें प्रोत्साहित कर रहा है, तो वो क्या कर रहा है? वो घोषणात्मक कोई ज्ञान, कोई घोषणा नहीं दे रहा है, प्रतिक्रियात्मक ज्ञान भी वहाँ पे नहीं दे रहा है, तो वो क्या कर रहा है? अधिसंज्ञान। ओके, यानी कि बच्चों को, यानी कि खुद की जो उनकी नॉलेज है, जो वो सोच रहे हैं, यानी कि खुद की सोच पे सोचना, खुद की चीज़ों मतलब खुद को एनालिसिस करना, खुद क्या सोचते हो, आपको कितना आता है, इन सारी चीज़ों, तो इसको मेटा मेटा कॉग्निशन भी कहते हैं, यानी परासंज्ञान भी इसको हम कहते हैं। तो आपका ऑप्शन यहाँ पे कौन सा थर्ड थर्ड यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की अवधारणा करते समय राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 निम्न में से किसके महत्व पर बल देती है? तो रूपरेखा जो आपकी 2005 है, ये किस पर बल देती है? क्या ये वेदन और अभ्यास पर बल देती है या रटने पे बल देती है, उत्तेजना प्रतिक्रिया पे? तो एक ही चीज़ आपके यहाँ बचती है, सक्रिय जुड़ाव और बातचीत। तीनों आपके यहाँ पे क्या हो जाएंगे? गलत हो जाएंगे। ओके, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किसी समस्या को हल करने के लिए विद्यार्थियों की मदद करने के लिए एक शिक्षक को निम्न में से क्या करना चाहिए? यानी कि कोई समस्या है, बच्चों को हल करना है, तो उसे शिक्षक को क्या करना चाहिए? असंगत जानकारी दें। असंगत क्यों भाई? जब उसको समझिए, उसकी कोई जानकारी से रिलेटिव जानकारी देंगे हम उसको। विद्यार्थियों को सीधे उत्तर बताएं और नकल करने को कहें। सीधे उत्तर आपको नहीं बताने, बच्चे को नकल नहीं कराना, बच्चे को जरा सी हिंट देनी होती है। वाइगोत्स्की का जो पाठ या ढांचा होता है वो आपको देना होता है ताकि बच्चे खुद से अपने ज्ञान का निर्माण कर सकें। ऐसे संकेत दें जो प्रासंगिक स्कीमा संरचना को सक्रिय करें। ये आपका बिल्कुल ही सही ऑप्शन है, यानी कि जो उसने पढ़ा है, जो उसके ऑलरेडी उसे पता है, बट वो कहीं पे थोड़ा सा अटक रहा है, तो आप उसे ऐसे संकेत दें जिससे कि उसकी नॉलेज है रिवाइज्ड हो सके और वो चीज़ों को फिर से वहाँ पे अच्छे से समझ सके। जानकारी को वियोजित खंडों में नहीं, जानकारी को मतलब मिक्सिंग यानी कि एक दूसरे से जोड़ के देना चाहिए, खंडों में नहीं देना चाहिए। ओके, तो आपका ऑप्शन यहाँ पे थर्ड सही हो जाएगा। चलेंगे नेक्स्ट और लास्ट, सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है ये आपका। यहाँ पर हमने सिक्सटी क्वेश्चंस को किया, आप लोग ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों के कितने सही किए और आपको क्वेश्चंस कैसे लगे। और हंड्रेड परसेंट आप मेरी बात मान के चलिए, यहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट आपको इसी तरीके का अपना पेपर देखने को मिलेगा वहाँ पे। ओके, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान एक शिक्षक के विद्यार्थियों को उनकी भ्रांतियों और वैकल्पिक अवधारणाओं को साझा करने का अवसर देना चाहिए। बिल्कुल देना चाहिए, बिल्कुल सही है। भ्रांतियां और वैकल्पिक अवधारणाएं हमेशा आधारहीन नहीं होती हैं, उनके भी अपने एक आधार होते हैं। अब देखो होती क्या है, वैकल्पिक अवधारणाएं होती हैं, जैसे बच्चे ट्रेन से चलते हुए वो क्या देखते हैं, हंड्रेड परसेंट आपका यहाँ से क्वेश्चन बनने वाला है। देखो समझो आप, वैकल्पिक अवधारणाएं होती क्या हैं? तो वैकल्पिक अवधारणाएं होती हैं, जैसे आपने देखा होगा बच्चे जब बस से या ट्रेन से कहीं जाते हैं तो पहले हम भी छोटे थे तो हमें क्या लगता था कि यहाँ पे जो पेड़ है वो हमारे साथ साथ चलते हैं, या फिर बच्चे ने कभी भी कहीं पे देखा कि कलरफुल पानी देखा तो बस सब लोग कहते हैं कि पानी का कोई कलर नहीं होता, लेकिन बच्चा कहता है कि नहीं पानी वहाँ पे कैसा होता है, कलरफुल होता है। तो ये सारी क्या होती है कि वैकल्पिक अवधारणाएँ होती हैं जो कि बच्चे को मतलब पहले जब समझ आती हैं फिर धीरे धीरे वो उन चीज़ों को समझता है। तो ये हमेशा आधारी नहीं होती है, कभी-कभी ये हो सकती हैं। ओके, ये सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, अभी आपका एक क्वेश्चन और बचा हुआ है। अधिगम असहायता लाचारी तब महसूस होती है जब एक विद्यार्थी यह मानता है, यानी कि बच्चा अपने आप को असहाय या लाचार कब मानता है? क्षमता में सुधार हो सकता है और उसका ध्यान महारत में लक्ष्यों पर केंद्रित होता है। तो अगर ऐसा होता तो वो अपने आप को लाचार क्यों मानता? वहाँ पे उसे लगता कि हाँ बिल्कुल हो सकता है, सुधार कर लूँगा मैं। प्रयास क्षमता को प्रभावित करते हैं और उसका ध्यान प्रदर्शन लक्ष्यों पर केंद्रित, यानी कि प्रयास करेंगे तो हो जाएगा, लेकिन वो ऐसा सोचता तो भी वो अपने आप को लाचार महसूस नहीं करता। शैक्षणिक गतिविधियों के परिणाम नियंत्रणीय हैं। अगर वो ऐसा सोचता है, यानी कि जो हम ये शैक्षिक गतिविधियाँ जब मतलब जैसे आप पेपर दे रहे हो, आपका पेपर अच्छा नहीं जा रहा है, तो अगर आपने ये सोच लिया कि मतलब ये तो मुझसे होगा ही नहीं तो वो आपसे नहीं होगा, लेकिन आप अगर ये सोचो क्षमता में सुधार हो सकता है, प्रयास क्षमता को प्रभावित करते हैं, यानी कि आप प्रयास करोगे तो चीज़ें होंगी। शैक्षणिक गतिविधियाँ परिणाम नियंत्रणीय हैं, यानी कि हम अपनी मेहनत से उसको नियंत्रण कर सकते हैं, तो ये आपके लिए पॉजिटिव है। बट उस वो क्या कर रहा है, शैक्षणिक गतिविधियों के परिणाम अनियंत्रित, उसे लगता है कि मैं कभी पास कर ही नहीं पाऊंगा या फिर मुझसे नहीं होगा, तो तब बच्चे अपने आप को क्या करते हैं, असहाय महसूस करते हैं। देखेंगे आज का लास्ट क्वेश्चन, लिखित में से कौन सा आंतरिक प्रेरणा का उदाहरण है? मैंने आपको हमेशा बताया, जब भी मैंने क्वेश्चंस को सॉल्व कराया है तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं उस क्वेश्चन के जरिए आपको जो उसका बेसिक होता है वो मैं आपको समझा सकूँ, क्योंकि बेसिक्स जब आपके क्लियर हो जाते हैं तो आपको कोई भी चीज़ यहाँ पे डिफ़िकल्ट नहीं लगती है और आपके लिए सब क्या हो जाता है, आसान हो जाता है। ओके, तो देखेंगे आज का लास्ट क्वेश्चन, आपको सेशन कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसमें बहुत मेहनत लगी है फ्रेंड्स, अगर आपने यहाँ तक देखा है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। ओके, और आपकी जो भी क्वेरी है, जो भी आपका डाउट है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा, मैं सभी का रिप्लाई करती हूँ। और आप वहाँ पे जाके मुझसे कुछ भी, आप जो भी आपकी डाउट्स हैं आप वहाँ पे पूछ सकते हो। तो कैसा लगा आपको मेरा ये छोटा सा प्रयास बताइएगा ज़रूर। और देखते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन को, निम्नलिखित में से कौन सा आंतरिक प्रेरणा का उदाहरण है? तो माता पिता के द्वारा दंड से बचने के लिए अध्ययन, यानी कि ये तो बाहर से हो गए ना, माता पिता हमारे अंदर थोड़ी ना है, है ना, इस मतलब कॉन्सेप्ट से तो ये गलत हो गया, यानी कि जब दंड से बचने के लिए पढ़ते तो वो बाहरी प्रेरणा होती है।
एक गतिविधि में रुचि के कारण, रुचि यानी कि जो आपके अंदर से चीज़ें आ रही हैं, जो आपको पसंद है करना, ओके, वो आपकी क्या होती है, इनर मोटिवेशन, आंतरिक अभिप्रेरणा होती है। शिक्षक की प्रशंसा यानी कि जब हम किसी दूसरे से कुछ प्राप्त करने के लिए कुछ करेंगे तो वो हमारी क्या होती है, वो बाहर पर अभिप्रेरणा होती है। प्रतियोगिता जीतने के लिए अध्ययन, ये भी आपकी बाहरी अभिप्रेरणा हो गई। तो आपका जो ऑप्शन है यहाँ पे वो सेकेंड ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी कि जब आपको किसी चीज़ में इंटरेस्ट होगा तो वो आप अपने मन से, अपने दिल से करोगे और वो आपके लिए क्या होता है, आंतरिक अभिप्रेरणा वहाँ पे होती है। ओके, तो मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट वीडियो में कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। बताइएगा ज़रूर आपके 60 क्वेश्चंस में से कितने मार्क्स यहाँ पर आ रहे हैं और ऐसे कौन से क्वेश्चन, और मैंने आपको एक क्वेश्चन छोड़ा था उसका ऑप्शन आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए अगर आपको आता है तो। और उसके बाद आप मुझे बताइएगा अगर आपको और किसी की भी इसी तरीके की मैराथन्स चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर हंड्रेड कमेंट्स हो जाते हैं तो मैं इस तरीके की और भी मैराथन्स आपके लिए लेके आऊँगी CTET पेपर तक, और आपके लिए ये कितनी हेल्पफुल रही कि ज़रूर बताइएगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।